नमस्कार, मैं पंकज प्रसून। आज मैं राष्ट्रीय खबर की चर्चा नहीं करूंगा। आज मैं Bihar की कोई खबर नहीं लूंगा, क्योंकि Jharkhand की खबर इतनी बड़ी है जिसे सुनकर आप चौंक जाएंगे। आपने किसी पीयरलेस कंपनी का नाम जरूर सुना होगा, आप मेहुल चौकसी का नाम जरूर जानते होंगे। मेहुल चौकसी एक ऐसा भगोड़ा बिजनेसमैन जिसे देश में वापस लाने के लिए केंद्र सरकार एड़ी चोटी का जोर लगा रही है, लेकिन उसके पसीने छूट रहे हैं। लेकिन आपको यह पता नहीं होगा कि मेहुल चौकसी का पैसा रांची में आया था और एक बड़े मंत्री ने बीच में दलाली की थी, ये आरोप है। दिल्ली हाईकोर्ट में लिक्विडेशन के दौरान पीयरलेस कंपनी के कर्ता धर्ता पीसी सेन ने आज जो बयान दिया है वो हर झारखंडी को सुनना चाहिए। दरअसल मामला इतना है कि साल 2012 में मेहुल चौकसी ने अपनी कंपनी गीतांजलि इंफ्राटेक के माध्यम से रांची की एक कंपनी है ए एस बी एल, उस कंपनी के खाते में 12 करोड़ रुपए डाले थे और वो 12 करोड़ के बाद पीयरलेस कंपनी के मालिक कोलकाता में अपने एसबीआई बैंक में गए। उन्होंने बैंक से गुजारिश की कि आप नो क्लेम नो ड्यूज का सर्टिफिकेट मुझे जारी कर दीजिए, क्योंकि कंपनी जो कि दिवालिया थी उसके खाते में पैसे आ गए हैं। एसबीआई नहीं कर रही थी और उसी वक्त रांची के एक बड़े नेता ने पैरवी की थी। आरोप ये लग रहे हैं कि उन्होंने इस 12 करोड़ के एवज में दलाली खाई थी। अब आपको विस्तार से सिलसिलेवार ढंग से पूरा मामला समझाते हैं। दरअसल यूपीए के एक कद्दावर मंत्री थे, देश के भगोड़ा जो बिजनेसमैन है मेहुल चौकसी, उसने रांची स्थित एक कंपनी है जिसका नाम है श्रीराम बियरिंग्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड यानी एसबीएल। 2012 में यह कंपनी बंद पड़ी हुई थी। कंपनी के खाते में अचानक कहीं से 12 करोड़ रुपए आ गए। ये पैसे आईसीआईसीआई बैंक के खाते से आए थे और ये खाता मेहुल चौकसी के गीतांजलि इंफ्राटेक का था। मेहुल चौकसी ने ये पैसे अचानक Jharkhand की एक कंपनी वो जो बंद पड़ी हुई है उसके खाते में क्यों डाले, और वो खाता जिस जिसमें ये पैसे आए थे वो खाता था द पीयरलेस लिमिटेड के कर्ता धर्ता पीसी सेन और उतनी उनकी पत्नी कृष्णा सेन का।
बाद में ये कहा गया, या जो आज बयान दिया है दिल्ली हाईकोर्ट में पीसी सेन ने, उसके अनुसार कि ये कद्दावर मंत्री, दबंग नेता ने इसकी मध्यस्थता की थी। ये दिल्ली हाईकोर्ट में बाजाबता लिक्विडेशन का जो मामला चल रहा है उसमें ये बयान दर्ज है। आखिर कौन थे रांची के वो दबंग नेता? आखिर उन्होंने मध्यस्थता क्यों की? 12 करोड़ रुपए का ये मामला क्यों है? गीतांजलि इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रमोटर मेहुल चौकसी ने तीन बार ये पैसे ट्रांसफर किए हैं तीन किश्तों में। 31 अक्टूबर 2012 को 2 करोड़ 80 लाख, इसी दिन 1 करोड़ 10 लाख और इसके एक दिन पहले 5 करोड़ रुपए। पीसी सेन ने यह बताया अदालत को कि हमने श्रीराम बियरिंग्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड के स्ट्रेटजिक पार्टनर के रूप में यह पैसा प्राप्त किया था। कंपनी तो बंद थी, कर्मचारी अपने ग्रेचुइटी पेंशन के लिए लड़ रहे थे। उस वक्त एक स्ट्रेटजिक पार्टनर के खाते में 12 करोड़ रुपए आ गए या डलवाए गए। सवाल बड़ा है, इसका जवाब जरूर ढूंढना चाहिए। दरअसल इस संबंध में कोलकाता के स्टेट बैंक की शाखा को खुद पीसी सेन ने अपने आप को मेजर शेयर होल्डर बताया था श्रीराम बॉल बेरिंग का, और चेयरमैन को एक चिट्ठी लिखी थी उस वक्त, एसबीआई के चेयरमैन को जो कोलकाता शाखा वाली थी। उस चिट्ठी में इन्होंने कहा था कि गीतांजलि इंफ्राटेक की तरफ से दिए गए पैसे के बाद मेरा बैंक के प्रति कोई बकाया अब नहीं बचता है, मैंने अपने 12 करोड़ रुपए एसबीआई को चुका दिए हैं, अब मुझे no dues no claim no charge letter जारी करें। ये चिट्ठी 31 अक्टूबर 2012 को लिखी गई थी, जिस दिन वो पैसे आए थे। सवाल ये है कि मेहुल चौकसी ने किसी कद्दावर नेता के कहने पर झारखंड की एक कंपनी के खाते में 12 करोड़ रुपए क्यों डाले? वो नेता कौन थे? वो कद्दावर नेता कौन थे? और मेहुल चौकसी तक उनकी पहुंच कैसे हो गई? कहानी का अगला हिस्सा बाकी है, आप देखते रहिए अंदर की बात।